आदो स्टोडेंट्स, I am Rajanthanir Kumar Chahul रॉर्फर का रुइवर्फप्रसर का रुगस्टी, today we will discuss controls of FSP motor, speed and direction of rotation बोलने का मदला भी है, FSP motor full form होता है, Frictional Horse Power , इस test में हमको FSP motor की speed को vary करके दिखाना है है और साथ इसाथ उसका rotation direction की rotation को चेंज करना इसकी clockwise है तो इसको एंटी clockwise करना है एंटी clockwise है इसकी direction को चेंज करने को clockwise में भूमाना ऐस बेखेश्ठी मोटर को दो फट्र क्या होता है पहले में आपको बता देता हुं Frictional और सो पावर वाट इस पी मोटर हम उसे बोलते हैं जिस मोटर की आउट्पुट रेटेट शम्ता एक श्पी 746 वाट से कम होता है वह आपका फ्रिक्शनल हर्स पावर मोटर कहलाता है ठीक है तो इसके लिए उसके लिए प्रेटर की रिक्वाइड रहेगी पहले आपको बता अच़्ाने के लिए विलचिए मेर्यर करने के लिए वाल्टेज के सांसर में आमारा क्या होगा इस पीड एफैश्पीामोंटर की स्पीड एर tomarЛभी होने और यहां पर फेस वाले terminal से हम दिये, यहां पर हमने वोल्टमितर को parallel कनेक्सन करना है, अभी हम इसको 150 के रेंग में सेट कर देते हैं, ठीक है, अरि हमारा neutral terminal यहां पर आपको voltmeter में दिया गया है common terminal, ठीक है, अब यहां से हम connection output लेते हैं यहां पर कॉमन टर्मिनल यहां डिया है यहां पर कमन टर्मिनल से इस बस्ट कर देते हैं इसमें टर्मिनल दिया हुआ है इसमें हम अच्छे से इसको टाइट कर लेंगे कि ठीक है अई जो हमारा फेस्ट टैन्मिनल है इसको भी हम टाइट कर लेंगे तो चलिए अब इसको हम आउन करके देखते हैं और इसके इस्क्वीड को वैरी करके देखते हैं इसका इसक्वीड वैरी होता है या नहीं होता है कि ठीक है अई यहां पर हमारा वैर्ट मिटर सु हो रहा है और साथ ही हमारा फेन घूमने लगा ठीक है अब देख सकते हैं इसकी स्पीड में वैरी एसन आ रहा है इसका अब हम इसकी स्पीड को कम करके भी दिखा देते हैं आपको यहां से आप वैरी करते जाएंगे अभी हमारा साथ ओल्टेज दिखा रहा है यहां पर इसकेल है 1522 मतला 1522 करेंगे तो यहां पर हमारा 120 का ओल्ट है ठीक है अब इसके ध्यान से देखिएगा यहीं पर हम इसका रोटेशन को समझेंगे ठीक है कि अभी एक कॉंसा डायरेक्शन पर चल रहा है चले में इसको भी आफ कर देता हूं कि इसकी रोटेशन को देखते रही आप कि देख सकते हो अब हमारा जो मोटर है वो ऐसके डायरेक्शन में रन कर रहे ठीक है क्लॉकवाई से यह थी अब हम इसकी डायरेक्शन को चेंज करना है तो हम इसके क्या करेंगे मैं आपको बता देता हूँ इसे पहले supply off कर लेना है यहाँ पर जो दो wire दिया हुआ है जिससे आपका यह condenser connector है ठीक है totally ceiling fan में तीन wire है ठीक है यह हमारा हो गया common terminal और यह हमारा दो wire और बचा ठीक है एक को बोलते हैं starting और एक है हमारा running ठीक है तो इसको just time को क्या कर देना है interchange कर देना है ठीक है ठीक है यह change हो गया इसको tight कर लेते हैं ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है चलिए अभी इस फाहां अन करके देखते हैं कि अब इस पीज़ान करके देखते हैं अब देख सकते हैं, ठीक है, डारेक्शन चेंज हो चुका है, ठीक है, अभी स्प्विट ज्यादा है, तो आपको समझ नहीं आ रहा होगा, मैं जैसे इसकी स्प्विट का आपको कम तरकर दिखा देता हूँ, ठीक है, अब देख सकते हैं, यहाँ पर हमारा जो मोटर है, पहले क्लॉक्वाइज डारेक्शन में रन कर रहा था, अब यह एंटी क्लॉक्वाइज डारेक्शन में रन कर रहा है, ठीक है, तो इस तो